हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं Windows Techsolutions. तो आज का टॉपिक है how to increase your Windows 10 laptop performance. तो कैसे आप अपने लैपटॉप की परफॉर्मेंस को इंक्रीज कर सकते हैं, उसके लिए मैं आपको कुछ स्टेप बताऊंगा जो आप फॉलो करेंगे तो आपको काफ़ी बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे पहला स्टेप जो हमारा होता है कि आपको टास्क मैनेजर ओपन करना है, ठीक है। टास्क मैनेजर आप ओपन करेंगे, यहाँ पे आपको स्टार्टअप का टैब मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे जो भी सॉफ्टवेयर आप देख रहे हैं ये सारे वो सॉफ्टवेयर हैं जो ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाते हैं जैसे आप अपने विंडोज़ के अंदर लॉगिन करते हो पासवर्ड डाल के। तो ये सारे जो सॉफ्टवेयर हैं ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाते हैं, जिससे आपका जो बूट टाइम है और जो लॉगिन टाइम है वो काफ़ी स्लो हो जाता है। और उसके बाद ये सारे सॉफ्टवेयर बैकएंड में चलते रहते हैं, उससे आपकी जो सीपीयू की कंजम्पशन है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और आपको लो परफॉर्मेंस मिलती है। तो आपने क्या करना है, इन सबको डिसेबल कर देना है। जितने भी ये सॉफ्टवेयर आपको दिखेंगे यहाँ पे, आपने सबको डिसेबल कर देना है, ठीक है। इन केस जैसे आपको अब ये वाला सॉफ्टवेयर आप देख रहे हैं स्काइप का, ठीक है, मैंने इसको ऑटोमेटिक मोड से डिसेबल कर दिया। अगर मेरे को स्काइप यूज़ भी करना होगा ना तो मैं लॉगिन करने के बाद उसको मैनुअली जो शॉर्टकट आइकन होता है उससे मैं रन कर लूँगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जो ऑटोमेटिकली होता है इनको आपने डिसेबल कर देना है। उसके बाद आपने टास्क मैनेजर के अंदर ही जो फर्स्ट वाला टैब है प्रोसेस के अंदर, इसके अंदर जाना है, ठीक है। यहाँ पे वो सारे सॉफ्टवेयर और सर्विसेज हैं जो फ्रंट एंड या बैक एंड में रन हो रही होती हैं, ठीक है। तो ये सारे वो सॉफ्टवेयर और सर्विसेज हैं, तो इनको आप शॉर्ट भी कर सकते हो। अगर आप सीपीयू पे क्लिक करोगे तो ये आपको दिखा देगा कि सबसे ज़्यादा कौन सा सॉफ्टवेयर है सबसे ज़्यादा सीपीयू को कंज्यूम कर रहा है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे ऐसा कोई सॉफ्टवेयर देख रहे हैं जो सीपीयू को 90% या फिर 80% तक कंज्यूम कर रहा है, ठीक है, तो आप उस सॉफ्टवेयर का ज़्यादा यूज़ ना करें, ठीक है। उससे क्या होगा, आपकी जो सिस्टम की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हद तक लो हो जाएगी, ठीक है। या फिर आप एक काम कर सकते हैं, मान लो जैसे ये सॉफ्टवेयर है जो फर्स्ट वाला सॉफ्टवेयर आप देख रहे हैं, मान लो ये 90% तक मेरा सीपीयू कंज्यूम कर रहा है, तो ये मेरे सिस्टम को बहुत स्लो कर देगा। तो इसमें मैं क्या कर सकता हूँ, या तो मैं इस सॉफ्टवेयर को यूज़ ना करूँ, ठीक है। दूसरा ऑप्शन है कि मैं इस सॉफ्टवेयर को एक बार अनइंस्टॉल कर दूं और अनइंस्टॉल करने के बाद फिर से उनको इंस्टॉल करूं, ठीक है। तो कभी-कभी अनइंस्टॉल और रीइंस्टॉल करने से भी ये इशू सॉल्व हो जाता है, ठीक है। यहाँ पे वो सारे सॉफ्टवेयर आपको दिख जाएंगे जो सीपीयू कितना कितना कंज्यूम कर रहे हैं, वो आपको पता चल जाएगा यहाँ से, ठीक है। तो ये तो हो गया टास्क मैनेजर। दूसरा है कि अगर आपकी कोई विंडोज़ की फाइल करप्ट हो गई ना, विंडोज़ की कोई फाइल करप्ट हो गई, तो उसकी वजह से भी आपके लैपटॉप की या सिस्टम की परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक लो हो जाती है। तो उसको रिपेयर करने के लिए आपने क्या करना है, आपने जाना है सर्च बार पे और यहाँ पे आपने लिखना है CMD, command prompt पे राइट क्लिक करना है और उसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर ओपन करना है, ठीक है। तो विंडोज़ की फाइल को रिपेयर करने के लिए हम एक कमांड डालते हैं S F C space slash scan now. ये कमांड लिख के आपने एंटर प्रेस करना है और इस कमांड से क्या होगा, जो भी आपकी विंडोज़ की फाइल करप्ट हुई होंगी वो सारी रिपेयर हो जाएंगी या फिर रिप्लेस हो जाएंगी, ठीक है। तो मैं इसको एंटर प्रेस करता हूँ।
और ये प्रोसेस स्टार्ट हो गया है, ठीक है। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, पाँच से दस मिनट का टाइम लगता है। और इससे क्या होगा, जो भी विंडोज़ की जो भी फाइल होंगी वो सारी रिपेयर हो जाएंगी, अगर वो करप्ट हो रखी हैं या फिर मिसिंग हो रखी हैं तो। तो जैसे ही एक बार ये कंप्लीट हो जाए उसके बाद आप अपने सिस्टम को रीस्टार्ट कर लेना, ठीक है। तो अब हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो नेक्स्ट स्टेप में आपने क्या करना है, जैसे आपने विंडोज़ की फाइल रिपेयर कर ली, ठीक है, उसके बाद अगर आपकी हार्ड डिस्क में कोई इशू है ना तो हार्ड डिस्क को भी रिपेयर करने की कमांड होती है। तो उसके लिए सेम आपने सर्च बार पे जाना है और यहाँ लिखना है सी एम डी, कमांड प्रॉम्प्ट पे राइट क्लिक करना है और रन एज एडमिनिस्ट्रेटर को सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे हम एक कमांड डालेंगे, वो कमांड है C H K D S K space slash F space slash R और उसके बाद हम लिखेंगे सी कॉलन। सी हम इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि सी में बाय डिफॉल्ट हमारी विंडोज़ लोड होती है, ठीक है। तो ये लिख के आप एंटर प्रेस कर दोगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे लिखा हुआ है नेक्स्ट टाइम सिस्टम रीस्टार्ट। जैसे आप वाई लिख के एंटर प्रेस करेंगे ना, वाई लिख के और मैं एंटर प्रेस करूंगा तो उसके बाद आपने अपने सिस्टम को रीस्टार्ट करना है और रीस्टार्ट के बाद ये जो प्रोसेस है चेक डिस्क का स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। इसमें 10 से 15 मिनट का टाइम लगता है टोटल, ठीक है। तो इससे क्या होगा, जो भी आपके हार्ड डिस्क में कोई बग्स होगा या हार्ड डिस्क में कोई इशू होगा तो उसको ये रिपेयर कर देगा। अब जो हमारा फाइनल स्टेप है वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है अगर आप Windows 10 या विंडोज़ 11 यूज़ कर रहे हैं, कि आप एक S S D hard disk का यूज़ करें, ठीक है। एक S S D hard disk एक नॉर्मल हार्ड डिस्क से 10 टाइम ज़्यादा फास्टर होती है, ठीक है। जो आजकल के नए लैपटॉप आ रहे हैं उसमें तो S S D hard disk आपको मिल जाती है, पर जो पहले के लैपटॉप हैं, जैसे कि जो मैं अभी लैपटॉप यूज़ कर रहा हूँ ये 3-4 साल पुराना लैपटॉप है, इसके अंदर एक नॉर्मल हार्ड डिस्क आई थी, ठीक है, पर मैंने इसके अंदर एक S S D hard disk डाल दी है। तो इसके बाद मेरी लैपटॉप की परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक आ, फास्ट हो चुकी है, ठीक है। इस लैपटॉप में मैं दो हार्ड डिस्क यूज़ करता हूँ, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे आप चेक कर सकते हो कि आपके लैपटॉप में कौन सी हार्ड डिस्क लगी हुई है। तो आपने सर्च बार पे जाना है और यहाँ पे लिखना है डिफ्रिगमेंट, टॉप पे ऑप्शन मिल जाएगा आपको डिफ्रिगमेंट का, इस पर आप क्लिक करोगे तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे लैपटॉप में दो हार्ड डिस्क लगी हैं, एक है S S D hard disk और दूसरी नॉर्मल हार्ड डिस्क है। जो S S D hard disk है ये मेरी मेन हार्ड डिस्क है जिसके अंदर मैंने अपनी विंडो को इंस्टॉल करके रखा हुआ है और इससे मेरे को काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस मिलता है अपनी विंडो को यूज़ करते टाइम। जो मेरी दूसरी हार्ड डिस्क है वो एक नॉर्मल हार्ड डिस्क है, ठीक है, वन टी बी की। इसको मैंने क्या करा हुआ है, जो मेरे लैपटॉप में सी डी रोम था उसको मैंने निकाल के उसमें एक कैडी लगा दी है। कैडी के अंदर मैंने एक वन टी बी की हार्ड डिस्क फिट करके अब मैं दो हार्ड डिस्क अपने लैपटॉप में यूज़ करता हूँ। मैं आपको दिखा देता हूँ कैडी क्या होता है। तो अब ये देख सकते हो इस तरह की कैडी आती है, इसको बोलते हैं हम कैडी।
इस तरह की होती है, ये आपके सी डी रोम को रिप्लेस कर देती है और इसके बीच में हम एक हार्ड डिस्क लगा देते हैं। जैसे कि मैंने एक वन टी बी की हार्ड डिस्क लगा रखी है अपने कैडी के अंदर और इसको फिर मैंने अपने लैपटॉप में इंस्टॉल कर दिया है। ये क्या करता है, आपका जो सी डी रोम होगा इसको रिप्लेस कर देता है, ठीक है। तो इस तरह मैं दो हार्ड डिस्क यूज़ करता हूँ अपने लैपटॉप में, पर जो मेरी मेन हार्ड डिस्क है वो एक S S D hard disk है जिसके अंदर मैंने विंडो इंस्टॉल करके रखी हुई है। तो मेरा कहने का ये मतलब है कि अगर आप Windows 10 या विंडोज़ 11 यूज़ कर रहे हैं तो आप एक S S D hard disk का यूज़ करें, उसको आपको काफ़ी हद तक परफॉर्मेंस में इंक्रीमेंट दिख जाएगा कि उसकी जो स्पीड है वो एक नॉर्मल हार्ड डिस्क से टेन टाइम ज़्यादा फास्टर होती है। तो ये कुछ स्टेप हैं जो मैंने आपको बताए, इनको आप अप्लाई करोगे तो आपकी जो लैपटॉप की परफॉर्मेंस है वो काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाएगी, ठीक है। पर जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट स्टेप, जो लास्ट वाला स्टेप था कि जिसमें आप S S D hard disk का यूज़ करने का मैंने बताया, वो सबसे मेन स्टेप है। अगर आप अपने लैपटॉप में अगर आप नॉर्मल हार्ड डिस्क यूज़ कर रहे हैं तो आप उसको एक S S D hard disk से रिप्लेस कर लो तो आपको ज़मीन आसमान का फ़र्क दिख जाएगा। और जो S S D hard disk होती है वो एक टेन टाइम फास्टर होती है एक नॉर्मल हार्ड डिस्क से। तो ये स्टेप आप फॉलो करो तो आपकी लैपटॉप की परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक इंक्रीज़ हो जाएगी।